तो गाइस अगर आप भी ऐसा ultra fast one tap headshot लेना चाहते हो desert eagle से तो गाइस उसके लिए मैं आपको एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को बिना किसी स्किप के देखो, जरा सा भी स्किप मत करना, क्योंकि गाइस आज इस वीडियो के अंदर ऐसा कुछ ट्रिक के बारे में बताऊंगा आपको जिसको यूज करके गाइस आप यहाँ पर desert eagle से Auto headshot की तरह हेडशॉट और गाइस उसके साथ साथ आप यहाँ पर ultra fast one tap headshot ले सकते हो। तो गाइस यहाँ पर वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। उसके साथ साथ गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है, फटाक से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो गाइस चलो बिना किसी देरी किए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो कैसे हैं आप लोग?
देखो गाइस यहाँ पर desert eagle से वन टैप लेने के लिए आपको ज्यादा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर गाइस आप एक क्लिप देख सकते हो। यहाँ पर गाइस एम को मैंने जमीन फ्लोर के ऊपर रखा, उसके बाद सीधा ड्रैग कर दिया और काफी इजीली वन टैप हेडशॉट लग गया। लेकिन गाइस यहाँ पर आप लोगों का क्यों नहीं लगता है, आप लोग ड्रैग सही से नहीं करते हो, उसके साथ साथ एम को अच्छे तरीके से प्लेसमेंट नहीं करते हो, जिस वजह से क्या होता है ज्यादातर केसेस में आपका एम बॉडी पे लॉक होता है या फिर आसमान में चले जाते हैं। आपको जो ट्रिक बताऊंगा आपको सेम ट्रिक को फॉलो करना है। उसके बाद गाइस आप यहाँ पर काफी इजीली desert eagle से वन टैप हेडशॉट लेने लग जाओगे। उसके लिए गाइस आपको सबसे पहला ट्रिक क्या फॉलो करना है, आपको कभी भी ड्रैग जब करोगे आप, आपको फायर बटन के ऊपर बिल्कुल ही पेस नहीं करना है। और गाइस अगर आप फायर बटन को फेस करके ड्रैग करोगे तो गाइस आपका ड्रैग का स्पीड कभी भी नहीं होगा। उसके लिए गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, आप जब भी ड्रैग करोगे उसी टाइम गाइस आपको फायर बटन को सिर्फ थोड़ा सा टच करके ड्रैग करना है, आपको बिल्कुल भी पेस नहीं करना है। आई I mean mean, आपको फायर बटन को बिल्कुल ही दबाना नहीं है। अगर आप दबाते हो तो गाइस यहाँ पर क्या होता है, आपका ड्रैग में स्पीड नहीं होता है। और गाइस अगर यहाँ पर आपका ड्रैग में स्पीड नहीं होगा तो गाइस आप यहाँ पर जितना भी ट्राई कर लो आपका एम बॉडी पर ही लॉक होके रह जाएगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको हमेशा फायर बटन को टच करके ड्रैग करना है, ना कि पेस करके। ये तो गाइस हो गया कंप्लीट। अभी बात करते हैं गाइस आपको एम कहाँ रखना है। I mean guys M को जो प्लेसमेंट करना होता है आपको कहाँ पर करना है desert eagle से अच्छा खासा वन टैप हेडशॉट लेने के लिए आपको एम कहाँ पर रखना चाहिए। यहाँ पर गाइस आपको दो सिचुएशन को फॉलो करना है, एक है शॉर्ट रेंज और एक है guys long range and mid range. Long range and mid range पे तो गाइस आपको सेम ट्रिक फॉलो करना है, लेकिन गाइस आपको शॉर्ट रेंज पे डिफरेंट ट्रिक फॉलो करना चाहिए। यहाँ पर गाइस आपको क्या करना है, आपके सामने जो एनिमी है वो अगर शॉर्ट रेंज पे आ गया तो गाइस आपका एम कभी भी एनिमी के साथ कनेक्ट नहीं करना है।
और गाइस अगर आप कनेक्ट भी करोगे तो गाइस आपको हेड की बराबर कनेक्ट करना है, ना कि आपको पैर की बराबर। तो गाइस यहाँ पर शॉर्ट रेंज पे आप अपना एम को ज़मीन फ्लोर के ऊपर रखो या फिर आप अगर कनेक्ट करना चाहते हो तो हेड के आसपास कनेक्ट करो। लेकिन गाइस सामने वाला बंदा भी मूवमेंट करते हैं, उसी टाइम गाइस हेड के आसपास एम कनेक्ट करना इतना इजी नहीं होता है। लेकिन गाइस आप यहाँ पर ज़मीन फ्लोर के ऊपर रख के काफ़ी इजीली Auto headshot की तरह हेडशॉट ले सकते हो। जैसे कि गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो एनिमी शॉर्ट रेंज पे है और मैंने यहाँ पर क्या किया, एम को सीधा ज़मीन फ्लोर के ऊपर रखा, एनिमी की बिल्कुल ही नीचे साइड एम रखा और गाइस यहाँ पर थोड़ा सा रोटेशन ड्रैग मैंने कर दिया, यहाँ पर सीधा वन टैप लग गया। आपको भी सेम ट्रिक फॉलो करना है। अभी बात करते हैं long range and mid range पे आपको क्या ट्रिक फॉलो करना है। यहाँ पर गाइस desert eagle से long range and mid range ये दोनों रेंज पे तो वन टैप लेना काफ़ी इजी होता है। लेकिन गाइस आप लोग यहाँ पर कुछ गलतियाँ करते हो जिस वजह से वन टैप क्या बॉडी शॉट भी सही से नहीं लगता है। आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर आपके सामने जो एनिमी है वो मान लो लॉन्ग रेंज या फिर मिड रेंज पे है तो गाइस आपको यहाँ पर कभी भी ज़ोर से ड्रैग नहीं करना है। I mean guys अगर आप तेज़ी से ड्रैग करोगे तो गाइस आपका एम एनिमी को छोड़ के आसमान में चला जाएगा। उसके लिए गाइस आपको थोड़ा सा ड्रैग करना है और गाइस आपका एम हमेशा एनिमी की चेस्ट की बराबर कनेक्ट करके रखना है। आपको क्या करना है, अपना एम को एनिमी की चेस्ट के ऊपर कनेक्ट कर लेना है। उसके साथ साथ गाइस यहाँ पर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में Sensitivity Setting की वीडियो की लिंक दे दूँगा, आप जाके एक बार वो वाला Sensitivity Setting अपने Device के अंदर अप्लाई कर लेना। इससे क्या हो रहा है कि आपका ज़्यादा हेडशॉट लगेगा, क्योंकि गाइस वो Sensitivity Setting मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छा खासा Auto headshot की तरह हेडशॉट लग रहा है। तो गाइस अगर आप भी चाहते हो तो गाइस आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाके एक बार ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लेना। उसके साथ साथ गाइस यहाँ पर लास्ट में बात करते हैं गन स्विच के बारे में। यहाँ पर गाइस desert eagle या फिर M eighteen eighteen seven M ten ये सारे गन में अगर आप वन टैप लेना चाहते हो तो गाइस आपको जितना हो सके उतना गन स्विच करना पड़ेगा, क्योंकि गाइस अगर आप गन स्विच करते हो तब भी आपका वन टैप फास्ट लगता है। I mean ultra fast one tap लेने के लिए तो गाइस आपको यहाँ पर गन को तो स्विच करना ही पड़ेगा। उसके साथ साथ गाइस यहाँ पर आप लोग गान ही स्विच नहीं करते हो, आपको गन तो स्विच करना ही चाहिए। और गाइस अगर आप फास्ट गन स्विच कैसे कर सकते हो उसके ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करना मत भूलना, नीचे कमेंट करो कि उसके ऊपर वीडियो चाहिए कि नहीं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बता देना। और गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब या फिर वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट कर लेना। तो गाइस चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए bye bye and take care.